फ्रेंड्स हम सेट्स के एग्जांपल्स देख रहे थे। ओके तो हमारा एग्जांपल है in a class of sixty students forty opted for NCC thirty opted for NSS okay तो हम एनसीसी को सेट ए बोल देते हैं और एनएसएस को सेट बी बोल देते हैं। तो ये हमारा यूनिवर्सल सेट हो गया। यहाँ पे हमारे पास सेट ए है, जो है एनसीसी सेट बी है, जो है एनएसएस ओके तो हम ऐसे लिख सकते हैं यहाँ पे एन ऑफ़ ए मतलब number of students who took part in NCC वो कितने हैं? फोर्टी नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स कितने हैं? बी मतलब जितने उन्होंने एनएसएस में पार्ट लिया है वो है थर्टी क्योंकि अब जो इन्होंने दोनों के अंदर पार्ट लिया है number of A intersection B तो दोनों के अंदर पार्ट कितना उन्होंने लिया है? ट्वेंटी तो हमें फाइंड क्या करना है? The student selected has opted neither nor NCC and neither NSS nor NCC okay दोनों में से एक में भी नहीं लिया है मतलब ए यूनियन बी जो है इसका डैश ओके उसके नंबर फाइंड करने हैं number of A union B dash okay तो सबसे पहले हम ए यूनियन बी फाइंड कर लेंगे तो number of A intersection B हमें पता है कितना है? ट्वेंटी ए के अंदर फोर्टी है तो ये ये कितना हो गए? ट्वेंटी बी के अंदर थर्टी है तो थर्टी माइनस ट्वेंटी हो गए टेन ओके अब टोटल स्टूडेंट्स हमारे पास है सिक्सटी तो sixty minus twenty minus twenty minus ten क्या हो गया? फिफ्टी मतलब ए यूनियन बी कितने हैं? Number of A union B हमारे पास हो गए फिफ्टी टोटल स्टूडेंट्स हमारे पास है सिक्सटी तो सिक्सटी माइनस फिफ्टी हो गए टेन ओके लेकिन हमारे पास अभी हमें सिर्फ़ ये फाइंड नहीं करना, हमें क्या फाइंड करना है? प्रोबेबिलिटी उसकी फाइंड करनी है। तो हमारे पास टोटल स्टूडेंट्स कितने हुए? टेन प्रोबेबिलिटी कैसे फाइंड करेंगे? Ten divide by total students sixty ten divide by sixty क्या हो जाएगा? वन बाय सिक्स तो हमारा आंसर क्या हो गया? ए है हमारा आंसर क्या फटाफट से हम नेक्स्ट एग्जांपल के ऊपर जाएँगे। Next one is let A and B be two sets okay तो हमारे पास एक सेट है ए एक सेट है B okay containing four and two elements मतलब number of elements in A are four number of elements in B are two okay respectively. Then the number of subsets of the set A cross B okay तो number of A cross B हम फाइंड करेंगे। A cross number of A cross B क्या होगा? Four into two which is eight अब ए क्रॉस बी उसके सबसेट्स कितने होंगे? Two raise to eight we know that subset कितने होंगे? Two to the power the number of elements इतने हमारे पास सबसेट हो जाएँगे। We all know that what is subset okay each having at least three elements is okay तो हमें क्या फाइंड करना है? इतने ऐसे सबसेट फाइंड करने हैं जिसके अंदर एटलीस्ट थ्री एलिमेंट हो। मतलब कि हमारे पास ज़ीरो एलिमेंट वाला वन एलिमेंट वाला और टू एलिमेंट्स वाले, ये सारे के सारे जो सबसेट्स है वो हमें निकाल देने हैं और उसके बाद जितने एलिमेंट जितने एलिमेंट्स हमारे पास बचेंगे सबसेट्स के अंदर वो हमें फाइंड करना है। ओके, तो टोटल कितने होंगे? Two raise to eight minus हमें क्या करना है? ज़ीरो वाले और वन वाले और टू वाले। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? वी ऑल नो दैट ऐसे कितने सबसेट होंगे जिसके एलिमेंट ज़ीरो हो तो एट सी ज़ीरो प्लस एलिमेंट जिसके जिसके विथ वन एलिमेंट सबसेट ऐसे जिसके एलिमेंट सिर्फ़ वन हो तो एट सी वन हो जाएगा। फिर एलिमेंट मतलब एट में से हमें वन वन एलिमेंट वाले निकालने तो एट सी वन होंगे। फिर एट में से टू एलिमेंट वाले एट सी टू हो जाएँगे ओके तो थ्री वाले तो हमें रखने हैं तो ये हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या आएगा? आप कैलसी से कर सकते हो two raise to eight minus eight C zero plus eight C one plus eight C two मतलब इन सबको पहले ऐड कर दो, आपके पास कैलसी में है available minus two raise to eight में से इसको माइनस कर दो तो आपका आंसर आएगा two one nine okay it is two hundred and nineteen next example हम फटाफट से देख रहे हैं। If x equals to four raise to n minus three n minus one तो x हमारे पास दिया गया है four raise to n minus three n minus one where n belongs to N मतलब सेट ऑफ़ नेचुरल नंबर्स है। Y है हमारे पास nine into n minus one मतलब एन का एलिमेंट है और एन बिलोंग्स टू एन है, फिर से हमें पता है एन जो है वो नेचुरल नंबर्स है। कि तो अब इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? उसके हमें करना क्या है? एक्स यूनियन वाई फाइंड करना है। एक्स यूनियन वाई क्या होगा? अब ये रेस टू एन वाले का हम क्या कर सकते हैं? तो पहले हम लिखते हैं four raise to n minus three n minus one हो जाएगा। ओके इसको हम कुछ कर सकते हैं। देखिए, इसको हम लिख सकते हैं one plus three raise to n minus three n minus one. तो अब one plus three raise to n you all know that binomial theorem okay क्या था? क्या मैम एन टर्म थोड़ी रखेंगे, लेकिन फिर भी लिख ट्राई करने में क्या हर्ज है? ओके तो one plus three raise to n क्या हो जाएगा? वन मतलब एन सी ज़ीरो अब हो जाएगा हमारे पास n C one into three plus n C two into three square plus n C three into three cube up to n C n three raise to n ये हो जाएगा minus three n minus one. देखिएगा ठीक से ये वन है और ये माइनस वन है, दोनों कैंसिल हो जाएगा। अब ये देखें एन सी वन क्या होता है? एन होता है तो थ्री एन हो गया, जो पॉजिटिव है, यहाँ पे हमारे पास थ्री एन नेगेटिव है तो ये दोनों भी कैंसिल हो जाएगा। देखिए हमें कैंसिल हो गया ना। अब ये क्या है, हम सारे में से थ्री स्क्वायर कॉमन निकाल सकते हैं, three square is nine, okay nine और इसके अंदर क्या बचेगा? N C two plus N C three into three plus N C four into three square up to N C n क्या हो जाएगा? One into three raise to n minus two. Okay तो ये three raise to n minus two हो जाएगा। अब देखिए हम कह सकते हैं कि नाइन इंटू समथिंग है, सारे के सारे एलिमेंट्स क्या होंगे? नाइन इंटू समथिंग, थोड़े थोड़े टर्म्स है। और ये जो है y हमारे पास क्या है? Nine into n minus one पूरा। ओके तो एन हम इन्फिनिटी तक अगर लेंगे तो एन माइनस वन क्या हो सकता है? अगर एन इक्वल्स टू वन ले लेते हैं तो नाइन इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा।
ओके उसके बाद अगर टू लेंगे तो नाइन इंटू वन नाइन हो जाएगा, उसके बाद नाइन इंटू टू ऐसे करके ज़ीरो नाइन ऐसे बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा। ओके ये सारे के सारे टर्म क्या इसके अंदर है? यस है। ओके तो हमारा एक्स यूनियन वाई क्या हो जाएगा? वाई हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक्स यहाँ पे छोटा होगा, क्योंकि यहाँ पे एन सारे के सारे टर्म्स नहीं है, यहाँ पे एन सारे के सारे टर्म्स है। ओके तो ये हो जाएगा हमारा y. Okay, hopefully friends you all are getting it. Now next example is, okay, if A, B and C are three sets such that A intersection B equals to A intersection C and A union B equals to A union C, then okay, what is the answer? We have four option, A equals to C, B equals to C, A intersection C equals to 5 and A, A equals to B. Okay, इसको आप वो थियरम की हेल्प से भी प्रूव कर सकते कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास एक ही है A union B equals to A union C, तो हम लिखते हैं A union B equals to A union C. Okay, इसको अगर मैं दोनों साइड B से इंटरसेक्ट कर दूं तो B intersection A union B equals to B intersection A union C. Okay, ऐसे लिखते हैं हम। तो ये देखिए B intersection A union A union B है, उसके अंदर पूरा का पूरा B है ही, उसको हम B से इंटरसेक्ट करेंगे तो हमारा आंसर क्या मिलेगा? B, which is equals to अब क्या है हमारे पास, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं by De Morgan's law, B intersection A union B intersection C. Okay, अब now we know that A intersection B equals to A intersection C, तो इसको हम लिख सकते हैं A intersection C union B intersection C. Okay, तो अब इसको हम लिख सकते हैं A union B intersection C, फिर से the De Morgan's law. Okay, अब A union B is equals to A union C है, जहां से हमने स्टार्ट किया था, तो which is equals to A union C intersection C. Okay, तो अब A union C intersection C क्या हो जाएगा? C, दोनों के अंदर C common है, तो यहाँ पे हमें मिल गया B equals to C, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? The B, which is B equals to C. Hopefully you all are getting it. Okay, so now we'll go for the next example. Next example is in a class of 140 students. Okay, number 1 to 140, हमारे पास एक से लेके 140 तक स्टूडेंट्स है। ओके, ये देखिएगा आप ध्यान से। ओके, हमारे पास 1 टू 140 स्टूडेंट्स है। All even number students opted mathematics. Okay, मतलब नंबर ऑफ क्लास, जो पूरी क्लास है उसके अंदर 140 स्टूडेंट्स है। ओके, अब all even number students, all even number students opted mathematics, मतलब टोटल अगर 140 स्टूडेंट्स है तो नंबर ऑफ मैथमेटिक्स, जिन लोगों ने मैथमेटिक्स लिया है ऐसे स्टूडेंट्स कितने होंगे? 140 डिवाइड बाय 2, वो कितने होंगे? 70। ओके, उसके बाद क्या है, Who, uh, those whose number is divisible by 3 opted physics course and those whose number is divisible by 5 opted for chemistry course. Okay, तो नंबर ऑफ फिजिक्स क्या होगा? 140 डिवाइड बाय 3। ओके, उसको हम होल नंबर में कन्वर्ट करके लिखेंगे which is equals to 46। और नंबर ऑफ केमिस्ट्री, केमिस्ट्री कितनों ने लिया है? जिस, जिन लोगों का नंबर 5 से डिविजिबल है, तो 140 डिवाइड बाय 5 क्या होगा? 28। ओके, ये हो गया। अब क्या है, ये हो गया हमारा यहाँ तक। Then the number of students who did not opt for any of the three courses is, <coughs> जिन्होंने तीन में से कुछ भी नहीं लिया है, मतलब हमारे पास M union P union C ये है उसका डैश, उसका हमें नंबर ये हमें फाइंड करना है, तो ऐसे कितने होंगे? ओके, तो हम कैसे फाइंड कर सकते हैं? अब हमारे पास एम पी और सी है, तो number of M intersection P क्या मिलेगा? ओके, मतलब टू इंटू थ्री मतलब one forty divide by six, तो one forty divide by six कितना होगा? 23। अब हम फाइंड करेंगे number of M intersection C. M intersection C क्या होगा? 140 divide by two into five which is 10, तो which is so simple, it's 14. Now number of P intersection C, जिन्होंने फिजिक्स और केमिस्ट्री लिया हुआ है, ओके, तो थ्री इंटू फाइव हो जाएगा, तो 140 डिवाइड बाई 15, इसका फिर से हम होल नंबर लिखेंगे, so we will have the 9। Okay, तो ये हमें इंटरसेक्शन मिल गया। अब तीनों का इंटरसेक्शन भी हमें चाहिए, जिन्होंने ऐसे भी स्टूडेंट हो सकते हैं ना जिन्होंने तीनों के तीनों लिए हैं, तो number of M intersection P intersection C ये क्या हो जाएगा? 140 divide by two into three into five which is yes 30। तो क्या मिलेगा? M intersection P intersection C is 4। फिर से हम होल नंबर ही लिखेंगे तो हमें मिल जाएगा 4। ओके, तो अब हम P union C union M union P union C कर सकते हैं। ओके, हम दो मेथड से कर सकते हैं। एक तो हमारे पास अब M union P union C मिल जाएगा, नंबर ऑफ कैसे, <clears throat> number of P plus number of M plus number of C minus <clears throat> number of M intersection P minus number of P intersection C minus number of M intersection C plus number of M intersection P intersection C. इसकी मदद से अगर हम फाइंड करें तो ये आंसर हमें मिलेगा 102। इन सभी को अगर आप ऐड कर लो तो P union U, sorry M union P union C, इसका जो नंबर है वो हमें मिल रहा है 102। ओके, अब हमारे पास टोटल कितने स्टूडेंट्स थे? 140। तो हमें फाइंड क्या करना है? P union U union C M union P union C उसका डैश हमें फाइंड करना है तो क्या हो जाएगा? 140 forty minus one zero two which is equals to thirty eight तो हमारा आंसर आ रहा है D which is thirty eight hopefully students you all are getting it अगर आपको फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो मैं आपको वेन डायग्राम ड्रॉ करके दिखा रही हूँ। हाँ तो ये हमारा वेन डायग्राम हो जाएगा मैथमेटिक्स फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के लिए। यहाँ पे सारे के सारे मैंने नंबर्स लिखे हुए हैं। ओके तो पी इंटरसेक्शन एम हमें फाइंड करना है ये वाला पोर्शन जो बाहर है। ओके तो M intersection P intersection C is four हो रहा है। एम इंटरसेक्शन पी यहाँ पे नाइनटीन हो जाएगा। ओके यहाँ पे हो जाएगा फाइव यहाँ पे आ जाएगा टेन यहाँ पे आ जाएगा एटीन यहाँ पे आ जाएगा थर्टी सेवन एंड यहाँ पे आ जाएगा नाइन। ओके अब इन सभी का जो एडिशन अगर हम करेंगे तो वो हमें मिल जाएगा वन ज़ीरो टू और टोटल स्टूडेंट्स हमारे पास है वन फोर्टी तो one forty minus one zero two क्या मिलेगा? थर्टी एट तो this is our answer which is thirty eight okay so thank you.